नमस्कार, Dwivedi Ji ka kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम कोरोना काल के लिए kadha बनाने का recipe लेके आई हूँ, जो कि आपके सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलिए यहाँ पे हम शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 8 से 10 दाना हमने लिया है काली मिर्च, जिसे आप सभी जानते हैं कि काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। और इसके बाद यहाँ पे लिए हैं 4 से 5 लौंग है। इसका भी गुण कहने वाला नहीं है, काफ़ी गुणकारी होता है लौंग, और आप जो है इसे ज़रूर इसमें यूज करें। इसके बाद यहाँ पे हम छोटी सी दालचीनी लिए हैं और यहाँ पे ये लिए हैं सौंठ, जो कि अदरक का सौंठ होता है, वही सौंठ है। थोड़ा सा इसमें हम सौंठ लिए हैं, जोड़ों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। और इसके बाद यहाँ पे लिए हैं हम एक इलायची। इलायची आप सभी जानते हैं मसालों की महारानी है, और एक इलायची आप अगर मुंह में डालते हैं तो आपका दांत का पायरिया बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। बाकी भी इसमें काफ़ी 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 गुणों से भरपूर है। इसके बाद थोड़ा सा हम इसमें डाले हैं सौंफ, और इसके बाद यहाँ पे लिए हैं हमने तुलसी पत्ता है, जो कि थोड़ा सा सूखा हुआ है, और इसका तो गुण आप सभी जानते हैं। तुलसी का गुण कहने का तो कोई बात नहीं है, सभी लोगों को पता है तुलसी कितना फ़ायदेमंद चीज़ होती है। इसके बाद यहाँ पे लिए हैं एक पीपल। पीपल भी सर्दी जुकाम खांसी में बहुत लाभदायक होती है। तो यहाँ पे हमने एक पीपल लिया है, पर इसको पूरा नहीं डालेंगे, इसमें से आधा हम तोड़ लेंगे। अब इनको बिल्कुल धीमी आंच पे हमें थोड़ा सा गर्म करना है, ज़्यादा नहीं, हमको बस गर्म करना है। ये चीज़ आप अपने घर में बनाकर और इस तरह से आप एक डिब्बे में रख लीजिए ज़्यादा क्वांटिटी में, और उसके बाद डेली सुबह के टाइम आप इन्हें खाली पेट लीजिए। जैसे आप चाय पीते हैं ना, उसके जगह आप इस काढ़े को यूज करिए और आपके नज़दीक नहीं आएगा। तो चलिए अब हमारा जो है हल्का सा गर्म हो गया। अब इसके बाद हम यहाँ पे लिए हैं कुंडी और इसमें हम इसे हम कूट लेंगे। आप चाहें तो थोड़े थोड़े बनाएं और नहीं तो फिर आप क्या करें कि एक बार ज़्यादा सा बनाकर किसी डिब्बे में रख लें और डेली एक चम्मच आप अपने kadha में यूज करें। जैसे चार लोग हैं तो एक चम्मच आप डालें, एक चम्मच से भरपूर आपको स्वाद अच्छा मिलेगा और सेहत के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। अब यहाँ पे हम लेते हैं एक पैन और उसमें डालते हैं हम चार कप पानी है, और ये है कप बड़ा वाला, तो आप अगर छोटे कप से पानी ले रहे हैं तो छः से सात कप लें और बड़ा कप है तो चार से पाँच कप लें पानी। और इसके बाद इसमें ये जो सारा चीज़ है कुटा हुआ इसे डाल दें और ऊपर से इन्हें ढक्कन लगा दें और धीमी आंच पे इन्हें कम से कम पाँच से सात मिनट तक पकने दें। इस तरह से ढक के ज़रूर पकाएं क्योंकि इसका जो है भाप बाहर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि ये kadha है काफ़ी गुणकारी कारी होता है, तो इसका भाप बाहर ना जाए। अब इसे आप देख सकते हैं अच्छी तरह से बॉयल हो रहा है। तो अभी हम इन्हें ढककर और पकाएंगे दो से तीन मिनट तक। अब आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छी तरह से पक गया है। चार कप पानी था तो इसे हमने तीन कप रख दिया है, यानी कि एक कप पानी हमें बॉयल करते हुए जला देना है, तभी आपका kadha जो है अच्छा फ़ायदेमंद बन के तैयार होगा और स्वाद में भी बढ़िया आएगा। अब चलिए यहाँ पे एक कप लेते हैं और इसमें हम एक कप छान लेते हैं। देखिए आप कितना सुंदर कलर है और खुशबू अच्छी आ रही है। इसके बाद आप चाहें तो इसमें गुड़ भी डालें और चाहें तो यहाँ पे हमने लिया है, देखिए ये मध है, शहद, और इसमें थोड़ा सा शहद डालकर एक कप में एक चम्मच शहद डालें और उसके बाद आप इसे पी लें, बहुत फ़ायदेमंद है ये। और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे दो कप के लिए गुड़ लिया है और गुड़ डालकर हम पका दे रहे हैं। मध को नीचे ही उतार के आप डालें, मध पकाना नहीं है क्योंकि सारा गुण उसका ख़त्म हो जाता है जब मध को आप पका देते हैं। अब यहाँ पे हमने गुड़ वाला भी चाय छान दिया, इस तरह देखिए। तो आप देख सकते हैं डेली आप अपने सुबह के चाय के टाइम आप kadha पीजिए और कोरोना से बचिए। और इसमें ऊपर से थोड़ा सा नींबू गार दीजिए, दो से तीन बूंद, बस kadha आपका तैयार है। अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा।